हेलो दोस्तों जहिन एक बार आप सभी दोस्तों का फिर से स्वागत है अपने YouTube चैनल ETW Sports News में दोस्तों कहते हैं न nah कि भारतियों के दिल को ठेज पहुँचाने वाले को भारतियों के दिल को दुख पहुँचाने वाले को दुनिया में कहीं भी स्थान नहीं मिलता है और ये बात सच सावित हो गई है भारती टेनिस स्टार खिलाडी जिन्होंने भारती लोगों के लिए ही नहीं अपिटू करोडों मुसलिम भाईयों के दिल को ठेस कहुँचा करके पाकिस्तानी के केटर सोई मलक से साधी की थी और उस सोई मलक ने उनको धक्के मार करके अपने घर से बाहर निकाल दिया अपने जीवन से बाहर निकाल दिया है और सानिया मिर्जा को तलाग दे दिया है दोस्तों पहली बात तो मैं आप सभी दोस्तों से ये पूछना चाहता हूँ कि भारत में मुसलिम नहीं थे या अच्छे मुसलिम नहीं थे या देशवक्त मुसलिम नहीं थे लेकिन पाकिस्तानी ज्यादा अच्छे लगते हैं खेर यह वही सानिया मिर्जा हैं जिन्होंने दुनिया में एक टेनिस स्टार के रूप में ख्याती प्राप्ति की और दोस्तों यहां तक कि यदि आपने इनको फॉलो किया होगा तो आपको पता हुए यह किस लेवल की खिलाडी नहीं लेकिन भारती मीडिया ने और भारत की सरकार ने भारत के लोगों ने इनको सरांखों पर बिठाया और दुनिया में इनका खूब डिल्डोरा पीटा अंतता भारतीयों के दिल को ठेस पहुँचा करके पाकिस्तान में साधी करके चली गई अब इनका तलाग हो चुपा है दोस्तो सोई मलिक एक पाकिस्तानी करकेटर है सबी लोग जानते होंगे और सानिया मिर्जा भारत की टेनिस इस्टार खलाडी है ये बात भी आप सबी लोग जानते होंगे लेकिन इनका तलाग हुआ किस कारण से इसकी बज़े क्या है तो बज़े जानने के लिए दोस्तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कीजिए और यदि चैनल पर पहली वार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दवा दीजिए ताकि मेरे आने वाले नए खेल और खिलाडियों से सम्मंदित वीडियो आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच सकें दोस्तो अब आपको बताता चलूँ कि भारती टेनिस स्टार सानिया मिर्जा और पाकिस्तानी किरकेटर सोई मलिक की साधी 12 साल के बार चूट गई दरसल किछले काफी दिनों से ये चर्चा चल ली थी कि दोनों के बीच में तनाव हुए दोनों के तलाग की बज़े भी सामने आ गई वो तलाग की बज़े क्या है? वो तलाग की बज़े कुछ और नहीं है वो तलाग की बज़े है एक पाकिस्तानी सिंगर और एक्ट्रेश आईसा उमर कहा जा रहा है कि आईसा और सोय के वीच में काफी समय से अफियत की खबरें चल रही थी जैसी की रिपोर्ट्स मिली सानिया मिर्जा और सोय मलिक काफी समय से अलग अलग रहे हैं और यहां तक सुना जाता है कि अब उने के बीच सिर्फ कागजी कारवाई की बात ही बचीती और वो भी अब समपूर हो चुकी है कहने का मतलब यह है कि दोनों के बीच में कागजी तोर पर भी तलाग हो चुका है दोस्तो आपको बता दूगी सोय मलिक ने साल 2021 में आईसा उमर के साथ एक बोल्ड फोटो शूट किया था जो की एक स्विमिंग पूल में और थोड़ा ड्रेस आप समझते स्विमिंग पूल में कैसी ड्रेस पहनी जाती है तो उसकी साथ में उस पाकिस्तानी एक्ट्रेस के साथ में सोय मलिक ने फोटो शूट किया था उसके बाद सोय मलिक का इंटर्व्यू लिया गया तो सोय मलिक ने इंटर्व्यू में आईशा की काफी तारीफ की थी और उन्होंने उनके बोल्ड फोटो शूट में उनकी झाल झाल